और सो गए तो आप मानसिक गुलामी हैं, क्योंकि जो मानसिक आज़ाद होगा वो तो रुकेगा नहीं, उसको नींद नहीं आती, उसको चैन नहीं आता, वो मरते दम तक काम करता है। वो कहता नहीं, जिद्द है, जिद्द।
Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
कल जब बढ़िया बढ़िया कंसेप्ट हो रहे थे तो मैंने एक सेंटेंस बोला कि अगर इसी तरह से बढ़िया बढ़िया कंसेप्ट होते रहे, सब सीखते रहे तो मैं बहुत जल्दी बेरोजगार हो जाऊँगा, आप मुझे बेरोजगार कर दोगे। तो मनीषा निगम बहन जी का फोन आया, उन्होंने कहा कि आपने ये शब्द जो कहा है कि मैं बेरोजगार हो जाऊँगा, ये अच्छा शब्द नहीं है, कुछ लोगों को बुरा लग सकता है। तो मैंने कहा हाँ, दरअसल क्या है कि ये उर्दू का शब्द है और बेरोजगार का मतलब व्यापार नहीं होता, बेरोजगार का मतलब होता है कि मैं बिना काम का हो जाऊँगा, क्योंकि व्यापार का मतलब उर्दू में होता है तिजारत, तिजारत को व्यापार बोलते हैं, और रोजगार का मतलब होता है रोज का काम, रोज का काम, और बेरोजगार का मतलब है कि रोज के काम से खत्म कर दिया, निकाल दिया। <clears throat> तो मेरा रोज का काम है कंसेप्ट बताने का। अब मैं अगर आपको, ये मेरा रोजगार है, रोज का काम है, अगर आप ऐसी बढ़िया बढ़िया कंसेप्ट बताते रहे तो ये अच्छी बात है कि मैं बेरोजगार हो जाऊँगा, तो हो सकता है रोजगार कहीं और ढूंढ लूँ, कुछ और काम करूँगा, काम आदमी से खाली हो जाएगा। और लगातार आप अच्छी कोशिश करते रहें और इसकी प्रैक्टिस करते रहें। जितना कंसेप्ट आप बोलेंगे और जितना कंसेप्ट सुनेंगे उससे क्रांति नहीं होने वाली है, ये ध्यान रखना। कोई ये सोचे कि मैं बहुत बढ़िया कंसेप्ट बोलता हूं, कोई ये सोचे कि मैं बहुत बढ़िया कंसेप्ट सुनता हूं, या कोई ये कहे कि कंसेप्ट बहुत बढ़िया बोला तो चार बार पीछे साधु साध साधु कर दिया, या चैट बॉक्स में लिख दिया कि बहुत बढ़िया है, या किसी का तारीफ कर दिया, या किसी का कह दिया कि अच्छा नहीं है। सुनने से क्रांति नहीं होती, सुनाने से भी क्रांति नहीं होती, मगर सुनने और सुनाने से बदलाव की शुरुआत होती है। अगर हम सुनते ही रहे और सुनाते रहे तो शुरुआत ही रह जाएगी, एंड नहीं होगा। ये ठीक ऐसे है कि जैसे कोई ये कहे कि योगेंद्र सिंह जी ने हापुड़ के अंदर बहुत बढ़िया कचौड़ी और बहुत बढ़िया पूड़ी गंगा के तट पे बनवाई है, वैसे बनने वाली हैं, उन्होंने मीटिंग की डेट फिक्स कर दी है, और वो बहुत बढ़िया जिक्र करें कि फूली फूली कचौड़ी और फूले फूले पकौड़े और फूले फूला ये पता नहीं क्या क्या वहां मिलेगा खाने को, और जिक्र होता रहे तो मुंह में तो पानी आ जाएगा मगर पेट में कुछ नहीं जाएगा। तो सुनने सुनाने का बस इतना ही है कि बस मुंह में आपका पानी आ जाए, कि मन आपका चालू हो जाए, मन आपका उस चीज के लिए आगे बढ़ जाए, तो उसके लिए तो आपको गढ़ गंगा जाना पड़ेगा, गंगा के घाट जाना पड़ेगा, जिस दिन वो तारीख बताएंगे उस दिन जाना पड़ेगा, वहां जाके मीटिंग में हिस्सा लेंगे, फिर वो पता नहीं क्या खिलाए क्या ना खिलाए, तब की बात है।
वो भी खाएँगे तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी, आपको चबाना पड़ेगा, निकलना पड़ेगा, फिर पेट पचाएगा, तब उसका स्वाद कहीं आएगा। ठीक ऐसे ही जो पिछले हम नौ दस महीने से जो कंसेप्ट सुन रहे हैं और सुना रहे हैं, इसको कुछ काम भी हो रहा है, मगर जितना हम सुन रहे और सुना रहे हैं उससे कम काम हो रहा है। इसको जो बोलते हैं, इसको बोलते हैं सुतमयी प्रज्ञा। सुतमयी प्रज्ञा का मतलब है कि सुनने की समझ। ये हमारी सुनने की समझ है कि ये कॉन्सेप्ट हमारा है, पहले तो हमारे कान में पड़ा ही नहीं, तो ये कान में पड़ गया तो बहुत अच्छा हुआ, हम एक स्टेप आगे बढ़े और हमको याद हो गया तो और अच्छा हुआ, और हम बोलने लायक भी हो गए, ये और अच्छा हुआ। एक स्टेप, एक सीढ़ी हम चढ़ गए, मगर मंजिल अभी दूर है, क्योंकि जो दूसरी सीढ़ी है वो है इसको करने की। अगर इसको हमने किया नहीं, जो हम कह रहे हैं वो हमने किया नहीं, तो ये पहला स्टेप बेकार हो जाएगा, दस महीने की मेहनत बेकार हो जाएगी। जो यहाँ दिन रात चार चार पाँच पाँच घंटे हम लग रहे हैं और अब बहुत सारी जगह इसको कंसेप्ट को बता रहे हैं, वो बेकार हो जाएगा। इसलिए उसको बेकार नहीं होने देना है, उसको कामयाब करने के लिए आपको अब इस पे काम करना है। पूरा का पूरा त्रिपिटक और पूरा का पूरा अभिधम्म पीटक। दरअसल तीन पीटक नहीं हुआ करते थे पहले। जब बुद्ध ने बताना शुरू किया तो बुद्ध तो ऐसे ही बताया करते थे, तब तक कोई पीटक या कोई ग्रंथ नहीं हुआ करते थे। ये ग्रंथ यानी इनको जो गांठ बांधा गया, ग्रंथ का मतलब होता है गांठ। ये जो सूत्रों में जो बुद्ध ने बातें बताई हैं उनको सूत्र बोला करते थे, उसमें जो गांठ बांधी गई है उसको गंठ बोला करते थे। गंठ से ग्रंथ बनाए। पहले ग्रंथ वही हैं जो बुद्ध ने बनाए हैं, तो गंठ बना। तो ये जो त्रिपिटक है इसका मतलब तीन हिस्सों में तोड़ा गया। दरअसल शुरू में दो हिस्सों में तोड़ा गया था। एक था टीचर्स के नियम, विनय। विनय दरअसल विनय कोई नियम बोलते थे, नियम शब्द पाली का नहीं है, पाली का शब्द है विनय, यानी कि रूल्स। एक तो टीचर्स के रूल हुआ करते थे और एक होते थे जो सामान्य जन हैं, जो हमारे जैसे साधारण आदमी हैं, उनके नियम, उनको बोलते थे Suttpitaka, हैं दोनों सूती, और उनको बोलते थे विनय पीटक। उसके बाद में फिर अभिधम्म बना। अभिधम्म का मतलब है कि माइंड का यानी मन का और शरीर की रिलेशनशिप कैसे काम करती है कैसे नहीं, वो फिर अलग बना। उसमें लोक भी है और अलोक भी है, यानी कि मन भी है और शरीर भी है। तो लोक और अलोक का दोनों का ग्रंथ अभिधम्म पीटक है। ये जो जितना का जितना त्रिपिटक बताया हुआ है वो पहले धम्मपद के वाक्य में सिमट जाता है। और पहला जो धम्मपद का वाक्य है वो दरअसल जितने भी लोक क्रांतिकारी हैं वो सब उसी पे काम करते हैं। ये कमाल की बात है कि धम्म पीटक में जो पहले दो पद रखे गए हैं वो दोनों एक से ही हैं, एक दूसरे के उल्टे हैं।
मगर वो सारा का सारा अभिधम्म पीटक है और वो बहुत साधारण है और वो बड़ा सिंपल है और उस पर कोई भी जानकार घंटों, हफ्तों, महीनों तक बोल सकता है, क्योंकि सारे मनुष्य उसी जो सूत्र है उसी से काम करते हैं और सारा काम उन्हीं दो सूत्रों में चलता है। और वो जो सूत्र हैं इतने सरल हैं, इतने आसान हैं कि बच्चा भी उसको रट लेता है। पाली में रटने की ज़रूरत नहीं है। पाली उस समय की भाषा थी, आज भी पाली है, मगर वो अब सिंप्लीफाई हो गई है, सरल हो गई है, जिसको अब हम हिंदी बोलते हैं। इसमें कुछ मिक्सिंग है बीस परसेंट, उसको छोड़ दें तो ये वही भाषा है। क्या कहते हैं पहले धम्मपद? वो कहते हैं कि जैसा व्यक्ति का मन होता है वैसा ही व्यक्ति बोलता है, वैसा ही व्यक्ति सोचता है और वैसा ही व्यक्ति करता है। और जैसा सोचता है, जैसा वो करता है और जैसा वो बोलता है, वैसे ही परिणाम आते हैं। अच्छा बोलेगा, अच्छा सोचेगा, अच्छा करेगा तो अच्छे परिणाम हमेशा रहेंगे, और खराब बोलेगा, खराब सोचेगा, खराब करेगा तो परिणाम खराब रहेंगे। ये दो सूत्र हैं, इनको हम पाली में बोल दें कोई फर्क नहीं पड़ता, इनको इंग्लिश में बोला जाता है, दुनिया में बहुत चलते हैं ये। तो यहाँ हमें ये देखना है कि जो वी the people समण संघ में जितने भी लोग जुड़ रहे हैं और लगातार बढ़ रहे हैं और पूरे देश और देश के बाहर इस समय बहुत तेजी से जुड़ रहे हैं, क्या वो इस बारे में सोचते हैं कि उनको सुख चाहिए? क्या वो इस बारे में सोच रहे हैं कि उन्हें अपने बच्चों की जिंदगी बचानी है? क्या वो इस बारे में सोच रहे हैं कि उनको आगे आने वाला जो खतरा है उससे लड़ना है? क्या वो इस बारे में सोच रहे हैं कि सारे खतरों से लड़ने के लिए हमको इकट्ठा होना पड़ेगा? और क्या वो इस बारे में सोच रहे हैं कि बिना इकट्ठे हुए हम अपने बच्चों को और अपने आप को नहीं बचा पाएँगे? तो पहली बात तो सोचा क्या है? अगर जिस व्यक्ति ने यह सोच लिया है फिर वो नहीं रुकता, क्योंकि जैसे ही मन में ये बात आती है, मस्तिष्क में नहीं आती है। दो सौ अट्ठावन लोग हैं, दो सौ अट्ठावन लोग इस बात को ध्यान दें कि मन अलग होता है और मस्तिष्क अलग होता है। मन को बोलते हैं माइंड, चित्त, और मस्तिष्क को बोलते हैं ब्रेन और दिमाग। ये अलग-अलग है। मस्तिष्क जो होता है, ब्रेन जो होता है, वो फिजिकल चीजों से बना हुआ होता है, वो कोशिकाओं से बना हुआ होता है, जो इस, इस खोपड़ी के अंदर रहता है, उसको मस्तिष्क और ब्रेन बोलते हैं। पर इसको जो चलाता है वो मन है। बहुत सारे डॉक्टर पूरी जिंदगी डॉक्टरेट करते हैं, बहुत सारे लोग हैं जो पूरी जिंदगी धम्म पढ़ते हैं, उनको यही नहीं पता चलता कि मन में और मस्तिष्क में भी अंतर होता है। वो माइंड को और ब्रेन को एक ही समझते हैं और पूरी जिंदगी इसको एक समझ के पूरी जिंदगी काट जाते हैं। ये बुद्ध ही हैं जिन्होंने चित्त का और मन का दोनों का जो, दोनों एक ही चीज़ है और जो मस्तिष्क है, जिसको मत्था बोलते हैं, वो अलग चीज़ है, उनका अंतर बताया और उसको समझा भी। तो बुद्ध का जितना काम है, वो मन के ऊपर है, वो मस्तिष्क के ऊपर नहीं है, वो ब्रेन के ऊपर नहीं है, माइंड के ऊपर है, माइंड के ऊपर। और मन बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है और ये दुनिया के सबसे बड़े मनोवैज्ञानिक जो बुद्ध है, उन्होंने ही एक तरह से कह सकते हैं कि इसको खोजा और इसको जाना कि मन कैसे काम करता है। और मन हर चीज़ का अगुआ है, यानी कि अग्रणी है, उसका ड्राइवर है। कैसे है? जैसे यहाँ रणवीर सिंह टांक बैठ, बैठे हुए हैं। जो रणवीर सिंह टांक बैठे हुए हैं, अगर वो अपना हाथ उठाना चाहे, ऐसे हाथ उठाना चाहे, तो इस हाथ ऊपर उठाने के लिए कौन कह रहा है उनसे? कौन इस बात को कह रहा है कि हाथ ऊपर उठाना है? क्योंकि ये बात कोई कह रहा है तब वो मस्तिष्क में आई है, तब वो ऑर्डर करता है मस्तिष्क शरीर को, तब हाथ उठता है। कोई कहे ये उंगली ऐसे उठानी है, ऐसे उठानी है, तो ये उंगलियाँ आपस में कैसे उठती हैं? ये बुद्ध ने खोजा, ये अभिधम्म पीटक में है। तो पहले सेंटेंस में सारी साइंस है, मन की और शरीर की, कि मन कैसे काम करता है, फिर वो मस्तिष्क को कैसे ऑर्डर देता है और मस्तिष्क बाकी शरीर के हिस्सों को कैसे कमांड करता है, कैसे ऑर्डर देता है। तो जिसका मन बीमार हो जाता है उसका शरीर बीमार हो जाता है, और जिसका मन सुखी हो जाता है उसका शरीर सुखी हो जाता है। ये बुद्ध ने खोजा। तो आप पहले सोचने का काम करें कि भाई आपने क्या ये मन बनाया या ऊपर ऊपर से ही कर रहे हो? हाँ, जीतना है, जुड़ना है, जीतना है, जुड़ना है, चलो इनके साथ रह लेते हैं, ये जीतेंगे, ये जुड़ेंगे तो हमारा भी काम बन जाएगा। अगर आप ये सोचते हो कि भाई हम इनके साथ हैं, तो कहानी वही हो जाएगी कि खीर बनानी है और रात को ये कहा कि भाई शाम को खीर बनेगी, हर व्यक्ति एक लोटा जो दूध है वो उसमें डाल दे, कढ़ाई में डाल दे, और हर व्यक्ति ने ये सोचा कि सब दूध डालेंगे तू पानी डाल दे, और सुबह को पता चला कि कढ़ाई में पानी ही पानी, दूध आया ही नहीं, किसी ने दूध डाला ही नहीं, सारे उस्ताद निकले, कोई चेला निकला ही नहीं। तो अगर सारे ये सोचते हैं कि बहुत बढ़िया समण संघ है, समण संघ बहुत बढ़िया चल रहा है, हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, ये तो कर ही रहे हैं, देखो कितनी बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, यहाँ योगेंद्र सर दिन रात लगे हुए हैं, प्रकाश जी दिन रात लगे हुए हैं, कुरील जी दिन रात लगे हुए हैं, ये ये सुधीर जो खूब बढ़िया बोलता है, खूब जो काम चल रहा है, तो फिर यहाँ काम बनने वाला नहीं है, क्योंकि समस्या सबकी है तो समाधान भी सबको करना पड़ेगा। अगर ऐसा नहीं है तो अब तक हमारा समाधान हजार बार हो जाता, बल्कि उनतीस लाख बार हो जाता। हमारे तो उनतीस लाख संगठन हैं, हमारे तो उनतीस लाख करने वाले नेता हैं। अगर समस्या का समाधान उनको करना होता और उनसे ही हो जाता, अकेले व्यक्ति से या दो व्यक्ति से, तो अब तक तो उनतीस लाख बार समस्या का समाधान हो गया होता। हम तो सुख के समुद्र में गोते लगा के मर रहे होते, सुख के मारे, इतना सुख होता कि सुख की अति हो जाती, पर ऐसा नहीं हुआ। और कितने जितने भी संगठन थे वो कामयाब नहीं हो पाए, क्योंकि समस्या सबकी है। समस्या एक व्यक्ति की नहीं है, समस्या दो व्यक्ति की नहीं है, समस्या पचास व्यक्ति की नहीं है, समस्या पचास हज़ार व्यक्ति की नहीं है, समस्या पचास लाख व्यक्ति की भी नहीं है, समस्या तो 120 करोड़ लोगों लोगों की है। तो मन भी 120 करोड़ लोगों को बनाना पड़ेगा और सोचना पड़ेगा। इसलिए पहले मन बनाइए और मन बना के तैयार हो जाइए। जिसका मन बन जाता है <clears throat> वो फिर आगे का काम करता है। मेरा मन बन गया कि मुझे अभी जाके और एक चॉकलेट वाली आइसक्रीम खानी है या चॉकलेट का केक खाना है। तो पहले ये बात मेरे मन में आई। अच्छा, मन में आने के कारण है वो बुद्ध ने बताए हैं। कोई व्यक्ति इसमें संशय में ना पड़े कि मन में कैसे आता है, मन में कैसे बात आती है और कैसे मन में दौड़ती हैं, ये बुद्ध ने एक ही चीज बताई हुई है। सब्जेक्ट लंबा हो जाएगा, धम की जब क्लास लगेगी तब मैं बताऊँगा कि मन कैसे काम करता है। कि मन का, मन के काम करने के भी कारण है। बुद्ध ने हर चीज खोल के बताई है, हर चीज का कारण है। तो चॉकलेट खाने का अगर मेरा मन करता है या केक खाने का मन करता है, तो जैसे ही ये बात मेरे मन में आती है और मैं इस बात को स्वीकार कर लेता हूँ कि मुझे चॉकलेट खानी है या मुझे केक खाना है चॉकलेट का, तो फिर मेरा मस्तिष्क काम करेगा। वो मेरी मेमोरी निकालेगा, कैसे करूँ, स्कूटर लेके जाऊँ, साइकिल लेके जाऊँ, पैदल लेके जाऊँ, कोई आ रहा हो तो उससे मंगा लूँ, फोन करके देखूँ, या डिलीवरी बॉय से मंगा लूँ, या ऑर्डर करूँ, या कोई पड़ोस में जा रहा हो तो उधर देखूँ, जाने का साधन नहीं है तो किसी की कार में बैठ जाऊँ, किसी के रिक्शे में बैठ जाऊँ, पैसे लेके जाऊँ, कितना लेके आऊँ, कितना नहीं लेके आऊँ, किस रास्ते से जाऊँ, किस रास्ते से नहीं जाऊँ। ये मन में आइसक्रीम या चॉकलेट का केक खाने के बाद में जो बात आती है उस पर चल रहे हैं अब हम, क्योंकि पहले मन में आया है तो मन अगुआ है। तो मैंने मन बना लिया तो मैं उठूँगा, कपड़े पहनूँगा, बाजार जाऊँगा, लेके आऊँगा, या जो भी तरीका मैं अपनाऊं, मुझे खाना है तो। और मन में ये आया है कि भाई छोड़ दो, नहीं खाना है, तो बात खत्म हो गई। फिर मन कहीं और लगे, मन तो चलता रह जाता है। तो मन में अगर आपके ये आ गई है कि हमको सुखी होना है और हमको बच्चों को सुखी करना है, तब तो आपके हाथ पर हिलेंगे। और मन में आपके ये बात नहीं आई, विचार नहीं आया, तो दुनिया इधर से उधर हो जाए, आपके हाथ पर नहीं हिल सकते। यहाँ समण संघ पे कितने चिल्लाते रहो, कितने यहाँ कंसेप्ट देते रहो, कंसेप्ट पे कंसेप्ट देते रहो, लाइन लगा दो कंसेप्टों की, कोई हाथ पर नहीं हिलने वाला, क्योंकि आपके मन में आया नहीं। इसलिए जो श्रुत ज्ञान है, जो सुनने वाला ज्ञान है, जो सुन के ज्ञान प्राप्त होता है, वो यहाँ दिया जाता है। करने का आपके ऊपर है कि आप करेंगे। तो यहाँ मोटिवेशनल बताया जाता है कि भाई आप अपने मन को तैयार करो, क्योंकि हम मुसीबत में हैं, तो मन से मन तैयार होता है। जितने भी महापुरुष हैं किसी ने किसी के हाथ में डंडा नहीं दिया, किसी ने किसी के हाथ में रोटी नहीं पकड़ाई, किसी ने किसी को कपड़े नहीं दिए, किसी ने किसी को पैसा नहीं दिया। सबने लोगों के मरे हुए मन को ज़िंदा किया है। सबने लोगों के मन में प्राण फूके हैं, सबने मन को जगाया है, सबने मन को हेल्दी किया है। बुद्ध तो काम ये करते थे मनोचिकित्सा, वो लोगों के मन को तरोताजा कर देते थे और लोगों के मन में उम्मीद जगा देते थे और विचार जगा देते थे। और बाबा साहब Ambedkar ने तो साफ़ कहा है कि जो खेती में करनी है आपको कल्टीवेशन ऑफ़ माइंड करना है, यानी कि मन को उगाना है, मन को पैदा करना है। और उन्होंने तो साफ़ साफ़ कहा है कि मन की खेती यानी मन को बढ़ाना, मन को उगाना ह्यूमन का अल्टीमेट यानी कि सबसे मुख्य कार्य है। तो जितने भी महापुरुष आते हैं, वो ये नहीं कहते कि बादाम खाओ, सेहत को तगड़ी कर लो, वो ये नहीं कहते कि बंदूक खरीद लो, वो ये नहीं कहते कि पैसा जेब में भर भर के आ जाओ, वो कभी नहीं कहते। ना पैसे की अहमियत है, ना ताकत की, ना बंदूक की, ना किसी की। विचार की अहमियत है और विचार उसी मन में आते हैं जिस मन में ही लग जाता है कि ये काम करना है। तो सबने विचार दिए और विचार से विचार पैदा करके हेल्दी विचार दिए। तो पहला स्टेप अगर आपने सुनने के बाद में अपना मन बना लिया, फिर दुनिया की कोई ताकत आपके बच्चों को सुखी होने से रोक नहीं सकती। और अभी आपका मन ही अगर तैयार नहीं है और आपको लगता है कि हम क्यों करें, हमारा तो काम पहला वो ज़रूरी है, हमारा काम तो पहला वो ज़रूरी है, वो वो ज़रूरी है, तो वो काम तो धीरे धीरे खत्म होने वाले हैं। दुनिया में सारे काम पैदा होते हैं, सारे काम खत्म होते हैं, मगर आप सुरक्षित नहीं बच पाओगे, इसमें कोई शक नहीं है। तो पहला स्टेप पार करने के बाद में, मन को तैयार करने के बाद में फिर हमें काम करना है, फिर ज़्यादा मुश्किल नहीं है। फिर तो जुड़ने और जोड़ने का तरीका ढूंढना है। जिसका मन तैयार हो जाता है उसके स्पोक बन जाएँगे। जिसका मन तैयार हो जाता है, क्योंकि वो मन से फ़ोन करता है, तो आवाज़ में एक खनक होती है, आवाज़ में एक जान पड़ती है, उसके चेहरे पे एक जान पड़ती है, उसकी आँखों में एक चमक आती है, उसकी सच्चाई उसके चेहरे पे आ जाती है, उसकी बातों में झलकती है, उसकी बॉडी में झलकती है, उसके हाथ पैरों में झलकती है, उसकी हर बात में झलकती है, और उसके परिवार वाले भी गवाह देते हैं कि बिल्कुल ठीक कह रहा है। और जो बिना मन के काम करता है वो सामने वाला समझ जाता है कि अरे भाई अभी तो यही समण संगी नहीं हुआ, अभी यही वी the people नहीं हुआ और ये मेरे को बनाने आया है। हमारी असफलता का जो राज है वो यही है कि हमारे जितने भी लोग काम कर रहे हैं दरअसल वो मन से नहीं कर पा रहे हैं। मैं समण संघ की बात नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूं उनकी जो बहुत सारे संगठन जो फेल हो चुके हैं, जो हर एक मोर्चे पर खत्म हो चुके हैं, या जो अब परिणाम नहीं दे रहे हैं, या जिनके बहुत छोटे मोटे परिणाम आए। थोड़ा मन होगा थोड़े परिणाम आएंगे, पूरा मन होगा पूरे परिणाम आएंगे। बुद्ध ने पूरे मन से काम किया तो परिणाम आए, और बाबा साहब ने पूरे मन से काम किया।
जिसका मन पूरा हो जाता है उसका तन भी पूरा लगता है उसमें। ये ध्यान रखना आप, कोई भी व्यक्ति यहाँ जो पूरे ताकत से लगा हुआ है वो पूरे मन पहले उसका बना है तब वो लगा हुआ है। यहाँ पोर्टल पे बहुत दिनों से कुछ लोग सुनते हैं, एक महीना सुनता है कोई, सोलह दिन सुनता है कोई, छह दिन सुनता है कोई, दो दिन सुनता है कोई, तीन महीने सुनता है। धीरे धीरे उसका मन बनता है, फिर वो वी द पीपल समण संघ होकर काम में लग जाता है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जो मन को तैयार करने के बारे में बताई है। दूसरी वाली इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि जिसका मन लग जाता है उसका तन लग, लग जाता है, और जिसका तन लग जाता है फिर वो धन की परवाह नहीं करता। फिर वो ये नहीं देखता कि मुझे बस से जाना है या मुझे कार से जाना है या मुझे मोटरसाइकिल से जाना है या मुझे पैदल जाना है या मुझे रिक्शे से जाना है, मेरा दो रुपया खर्च हो रहा है या मेरा बीस, क्योंकि उसका लक्ष्य होता है कि उसको पहुँचना है, क्योंकि उसका मन है। तो आप कितने लोगों का मन बना सकते हैं, ये कलाकारी अगर आपके अंदर पैदा हो गई, ये गुण अगर आपके अंदर आ गया और लोगों का मन आपको शुद्ध करने की कला आ गई और उनको सिखाने की बात आ गई, तो फिर ये बात जल्दी पहुँच जाएगी कि आपके बच्चे अब सुखी होने वाले हैं। क्योंकि बुद्ध ने सब लोगों के पास पहुँच के मन साफ नहीं किया। बुद्ध ने एक रास्ता बताया, खुद चले उस पे, औरों को सिखाया, वो औरों को सिखाने लगे, वो औरों को सिखाने लगे, वो औरों को सिखाने लगे, और हम आज यहाँ लाट साहब बन के बैठे हुए हैं। हम यहाँ आज बाबा साहब की संतान बन के बैठे हुए हैं। हमारी बुद्धि भी जागृत हो गई, सब कुछ जागृत जागृत हो गया। बस एक चीज अभी रह गई है कि हमको काम करने की जो आदत है वो खत्म हो गई। हम कह रहे काम कोई हमारा कोई और कर दे, इस काम कोई और कर दे के चक्कर में मारे गए हम। सत्तर साल से इसलिए मारे गए क्योंकि हमने अपना काम किसी और को सौंप दिया। दरअसल ये जो परिवर्तन होता है, ये जो क्रांति होती है या जो बदलाव होता है, ये सबको करना होता है। ऐसा नहीं हो सकता है कि रोटी मैं खाऊं और पहुँच जाए किसी और के पेट में, ऐसा नहीं हो सकता। जो रोटी खाएगा उसके पेट में ही पहुंचेगी। ये ठीक वही सिद्धांत है कि सब करेंगे तो सब बचेंगे और कुछ करेंगे तो कुछ बचेंगे, और एक आध करेगा तो वो बचे या ना ना बचे, या वो झूठ बाट बोल के इधर उधर बच जाए। तो हर व्यक्ति को पूरी तरह से मन बनाना है, और अगर आपका मन नहीं बना है तो उसको बना लीजिए, क्योंकि इसके बिना कोई चारा नहीं है। अगर आप ये कहोगे हम तो मन नहीं बनाते हैं, तो फिर मरने के लिए तैयार रहिए, क्योंकि जिसका मन नहीं मरेगा बनेगा काम करने का, वो मारा जाएगा। क्योंकि बाकी लोग उसके लिए काम क्यों करें? जब आप किसी के लिए काम नहीं कर सकते हो तो कोई आपके लिए काम क्यों करे? अच्छा, अब तक जो ट्रेंड है वो ये है कि दो चार पाँच लोगों ने कहा, हम काम करेंगे। और हमने कह दिया कि भाई हाँ आप काम कर लो क्योंकि बढ़िया है। अगर हमारे लिए कोई काम करता हो तो हमारा तो नौकर है ना, हमारा तो सेवक है। हमारे लिए आ रहा चाहे भले वो अपने आप को सेवक कहे या कुछ भी कहे तो हमने खुशी से कह दिया। तो उसने कहा कि मेरे को कुछ खर्चा होना है आने जाने का, अब मैं तुम्हारा काम कर रहा हूँ तो खर्चा दो। तो उसने खर्चे का नाम चंदा रखा तो हमने चंदा दे दिया, बढ़िया है, ले भी कुछ पैसा ले ले करे। तो हम और आश्वस्त हो गए कि भाई हम अगर नहीं जा रहे हैं तो हमारा पैसा जा रहा है तो हमारा काम होना चाहिए। मगर हमने मॉनिटर नहीं किया इस बात को कि जिसको हमने पैसा दिया, जिसको चंदा दिया और जो हमसे ये कहता है कि मैं आपका काम कर रहा हूँ, वो सच में काम कर भी रहा है या नहीं कर रहा है। अगर इसको भी हम चेक कर लेते तो भी हम बच जाते, क्योंकि वो लोग फिर काम करते। उन्हें भी ये लगा कि भाई ये पैसे दे दे देते हैं और पूछने कभी आते नहीं है तो वो भी लापरवाह हो गए, वो भी सारे के सारे मौज मस्ती में आ गए और हुआ ये कि सारे के सारे हमारे अधिकार जितने भी थे वो चले गए। नुकसान बहुत बड़ा हो गया। दरअसल नुकसान इतना बड़ा हो गया है कि इसको रिकवर करने के लिए, इसको दोबारा से लेने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी और मेहनत सबको करनी पड़ेगी। दो चार पाँच दस बीस हजार आदमी से बात नहीं बनने वाली है। बात जब बनेगी जब सारे लोग इसकी मेहनत करेंगे। इसलिए इसका मन बना लीजिए। जब तक आपका मन नहीं बनेगा जब तक इसमें काम पड़ेगा नहीं। और जिनके मन बन गए हैं वो काम पे लगे हुए हैं। जुड़ने और जोड़ने का काम है, सिर्फ एक काम है जुड़ने का और जोड़ने का, इसके अलावा कोई काम दूसरा है नहीं। दूसरे काम में पड़ मत जाना। दूसरे काम में अगर पड़ जाओगे और जुड़ने जोड़ने का काम नहीं करोगे तो पहले जो हश्र हुआ है वही होगा, बल्कि और बुरा होगा। क्योंकि पहले बहुत सारे लोगों ने जो मेन काम था जुड़ने और जोड़ने का वो नहीं किया और बाकी कामों में लग गए, क्योंकि जुड़ने जोड़ने को काम नहीं मानते। अच्छा, इतना भी समझ में नहीं आया कि जो सारा सारा अधिकार हमारा ले गए हैं, जो लोग हमारे विपक्ष में हैं उनको ही देख देख लेते। जो विपक्ष में लोग हैं उन लोगों ने जुड़ने जोड़ने का काम किया और बहुत दिनों से कर रहे हैं और साइलेंट तरीके से कर रहे हैं और चुपचाप कर रहे हैं, और उन्होंने धीरे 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 सबको जोड़ लिया। घर जा जाकर बात कर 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 किसी के फंक्शन में जाके, किसी के उसमें जाके, अच्छा उनको तो जोड़ा जोड़ा, जो उनके विरोधी लोग थे उनको भी जोड़ लिया। यानी देखो जोड़ने के काम में कितने एक्सपर्ट हैं कि उन्होंने विरोधियों को भी जोड़ लिया, अपने लोगों को तो जोड़ा ही, तो वो कामयाब है। क्योंकि जिसके पास जितने ज्यादा लोग, जितना जितना ज्यादा जनबल, उसी का संविधान फेवर करता है, संविधान उसी की बात मानता है। कुछ भी बदल लो संविधान में, अगर आपके पास लोग हैं तो, बहुमत है तो। तो उनसे भी नहीं सीखा कि जुड़ने जोड़ने का काम तो सबसे पहला काम है। और दुनिया के अंदर जिसने भी काम किया, जुड़ने जोड़ने का काम पहले किया, चाहे वो ईसाइयों का मिशनरी सिस्टम है, सारे सिस्टम बुद्ध के बाद आए हैं, सबसे पहले बुद्ध ने बनाया था। तो ईसाइयों का जो मिशनरी सिस्टम है वो जुड़ने जोड़ने के अलावा कोई काम नहीं करता।
जो मुस्लिम्स का जो सिस्टम है वो जुड़ने जुड़ने के अलावा कोई काम नहीं करता, वो वो रिलीजियस बेस पे करते हैं। हम रिलीजियस बेस पर नहीं करते, हम धर्म के बेस पर नहीं करते, हम तो संविधान के बेस पे करते हैं, क्योंकि बुद्ध के समय भी संविधान था और वही संविधान बाबा साहब साहब ने लिया। तो हमारा काम जल्दी हो जाएगा, क्योंकि हमें किसी को कोई और कहानी सुनाने की आवश्यकता नहीं है। हमको तो सीधा सीधा ये कहना है, इधर इकट्ठे हुए नहीं और उधर संविधान ने आपके हक दिए नहीं। हमारा तो जो कुछ है वो संविधान ही है, तो संविधान सर्वोपरि है। तो संविधान के लिए जो शर्त है वो इकट्ठे होने की है, और इकट्ठे होने के लिए आपका मन तैयार होना चाहिए। आपका मन तैयार होगा तो तन अपने आप चल पड़ेगा, फिर तो रुकेगा नहीं। जैसे नागपुर के अंदर कल तक तीस लोग थे, आज पचास से ज्यादा हो गए, बीस लोगों ने और मन बना लिया। और नागपुर में जाना है, सम, वहां we the people की बात होगी, वो आप पोर्टल पे भी सुनते रहते हो, वीडियो भी मिल सकती है, मगर वीडियो मिलने से और सुनने से जो श्रुत ज्ञान है उससे आगे नहीं बनेगी बात। अगर आप नागपुर जाओगे या गढ़ की मीटिंग में जाओगे या दिल्ली की मीटिंग में आओगे या जबलपुर की मीटिंग में आओगे या पानीपत की मीटिंग में आओगे या बिलासपुर की मीटिंग में आओगे, तो वहां जाने से मूवमेंट होती है, वहां जाने से लोग मिलते हैं, उससे बॉन्डिंग होती है, उससे जुड़ते हैं। चार काम आपके फ्री में हो जाएंगे। कोई व्यक्ति वहां किसी फैक्ट्री में होगा, हो सकता है आपका बच्चा वगैरह वहां लग जाए, संबंध स्थापित होने से काम निकलते हैं, उससे हमारा जीवन आगे बढ़ता है। कहीं कोई शादी ब्याह का मामला फिट हो सकता है, कहीं रोजगार का मामला फिट हो सकता है, कहीं कोई सुरक्षा का मामला फिट हो सकता है, कहीं कोई पढ़ाई का मामला फिट हो सकता है, कहीं कोई आपको घर वगैरह बनाना हो तो वहां आपकी मदद मिल सकती है, कहीं कोई आपको डॉक्टर मदद कर सकते हैं, कहीं कोई आपको टीचर मदद कर सकते हैं। ये आने जाने से जो सेकंड वाला स्टेप है, यानी मन तैयार करने के बाद जब तन आगे चलता है तो उसके बाद में जो बेनिफिट्स हैं वो आने शुरू हो जाते हैं, लाभ आने शुरू हो जाते हैं। घर में बैठकर लाभ नहीं आते, लाभों के लिए जाना पड़ता है। तो जब एक दूसरे से मिलेंगे और एक दूसरे के लाभ में काम आएंगे तो लाभ घर में रहेगा, तो पैसा घर में रहेगा। अगर मैं आपसे कुछ खरीदूं और आप मुझसे कुछ खरीदें, मैं कुछ आपका काम करूं, आप मेरा कुछ काम करें, हम एक दूसरे का काम करें, तो हम दोनों कामगार हो जाएंगे, हम दोनों ही काम के आदमी हो जाएंगे, हम दोनों को रोजगार मिल जाएगा और हमारे बच्चों को वो पैसा मिलेगा, हमारा पैसा बाहर नहीं जाएगा। ये छोटी-छोटी बातें बड़े-बड़े काम कर सकती हैं। इसलिए आना जाना, मिलना जुलना जितना तेज हो सके उतना तेज करना चाहिए। और समण संघ जैसा जो कंसेप्ट है, ये कंसेप्ट जीवन में आपको दोबारा नहीं मिल सकता और ये बदल नहीं सकता और कोई इससे अच्छा कोई कंसेप्ट आ नहीं सकता। ये वो कंसेप्ट है जिस कंसेप्ट को पूरी दुनिया, पूरी दुनिया चलाती है, पूरी दुनिया से सुखी है। ये वो कंसेप्ट है जो प्राकृतिक है और जो बुद्ध ने डिस्कवर किया, रीडिस्कवर किया और जो महापुरुषों से पीछे से आया हुआ है।
इसलिए इस कंसेप्ट पे चलने से लाभ होगा, सुनने से थोड़ा होगा। तो सुनिए तो रोज, क्योंकि सुनने से आपकी जो काम करने की क्षमता है, जो मोटिवेशन है, जो काम करने की तरंगें हैं, वो बढ़ेंगी। तो रोज सुनिए, रोज सुनाइए, मगर सुनने के साथ साथ करिए भी। हमारे लोगों में एक दिक्कत ये आ गई है कि <clears throat> उनको मानसिक रूप से बंधन बनाया हुआ है, मानसिक रूप से बांधा हुआ है। मानसिक रूप से ठीक वैसा बांधा हुआ है जैसा कि हमारे सारे लोग एग्ज़ाम्पल देते हैं कि हाथी का बच्चा जब छोटा होता है तो उसके पैर में एक वैसी छोटी सी रस्सी बाँध देते हैं और एक खूंटी से बाँध देते हैं। छोटा बच्चा होता ताकत ज़्यादा होती नहीं, तो छोटा बच्चा खेलने के लिए चंचल भागता है तो देखता है कि बंधा हुआ है, भाग नहीं पाता। तो दरअसल जो महावत होता है वो हाथी के बच्चे को नहीं बांधता उस रस्सी से, वो हाथी के बच्चे के मन को बांधता है। और जो उसके माँ बाप हैं, हाथी के जो माँ बाप हैं, वो उसने पहले बाँध रखे हैं, इसलिए वो भी खूंटा नहीं तोड़ते, क्योंकि उनके बचपन में भी खूंटा बांधा हुआ था, उनको भी ये, उनको भी ये उनके मन में है कि ये खूंटा उखड़ता नहीं है, ये बड़ा तगड़ा है, पैर छिल जाता है, पैर में चोट लग लग जाती है, मगर खूंटा नहीं उखड़ता। अगर वो दोनों हाथी जो हाथी, हाथी और हाथी जिनका बच्चा है, अगर वो मन से ना बंधे हुए होते तो वो एक पैर में उस खूंटे को उखाड़ देते। तो हाथी के बच्चे को बांधा, उसके माँ बाप को पहले बाँध रखा है, तो माँ बाप तो पहले से गुलाम है ही मानसिक रूप से, बच्चा भी कर दिया। बच्चा पैदाइशी मानसिक गुलाम नहीं था, उसको पैदा होने के बाद बांधा और माँ बाप उसकी सहायता नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो मानसिक बंधन में बंधे हुए हैं। तो खोले कौन, उस रस्सी को कौन खोलेगा? वही सिस्टम हमारे लोगों के साथ हुआ है कि हमारे लोगों को मानसिक गुलामी में बांधा हुआ है। अच्छा, माँ बाप तो पहले ही बंधे हुए हैं, वो खुद अपने बच्चे को, बच्चा पैदा होता है तो मानसिक गुलाम नहीं होता, वो तो बड़ा आजाद होता है, तो उसको मानसिक गुलामी के संस्कार सारे के सारे वही देते हैं, संस्कार सब वही के वही देते हैं माँ बाप। और खुद बंधे हुए हैं, उनको खुद नहीं पता हुआ कि वो मानसिक गुलाम है, और बच्चे को भी मानसिक गुलाम बना देते हैं। तो हाथी की अगर रस्सी ना भी हो और खाली रस्सी की आवाज सुने या वैसे ही खूंटे से रस्सी बंधी हो तो उसको लगती है उसके पैर में बंधी हुई है, वो हिलता ही नहीं। ये घोड़े का हाल है, ये गाय का हाल है, ये बैल का हाल है, सारे जानवर जितने भी गुलाम बनाए हैं मनुष्य ने, उन सबका यही हाल है कि वो मन से गुलाम बना रखे हैं। और कुछ कुत्ते गुलाम होते हैं, वो लालची गुलाम होते हैं, उनको खाने को चाहिए क्योंकि वो अपना शिकार भूल गया, वो शिकार करने नहीं जाना चाहते, तो शिकार नहीं करना चाहते, इसलिए वो मानसिक गुलाम होकर तलवे चाटते रहते हैं। ये गुलामों की जाति और प्रजातियाँ हैं। इसलिए इस बंधन को जब बाबा साहब ने काटा और उन्होंने धम्म पढ़ा तो उन्होंने साफ साफ कहा कि भैया माइंड को पैदा करो, माइंड का कल्टीवेशन करो। अगर आप माइंड की खेती करोगे, मन की खेती करोगे, मन को जगाओगे, मन को आजाद करोगे तो आजाद हो जाएँगे। और इसी को कहा गया बाद में कि भैया गुलाम को उसकी गुलामी का एहसास करा दो, वो अपनी बेड़ियाँ खुद काट लेगा। यानी कि ये तो बता दो कि भाई तुम मानसिक रूप से गुलाम हो, बाकी काम वो खुद कर लेगा।
तो वही काम समण संघ में वही काम है, महापुरुषों के सारे काम हैं। आपने अपने मन के साथ साथ जगे हुए साथ साथ और भी मनों को जगाना है, और भी मनों को बताना है। जितने मन हैं, जितने माइंड हैं, जितने जगाते जाएँगे, जितने बढ़ाते जाएँगे, समण संघ उतनी तेजी से बढ़ता चला जाएगा, उतनी तेजी से काम होता चला जाएगा और जितनी तेजी से हम सब इकट्ठे होते चले जाएँगे उतनी तेजी से हमारे बचने के चांस बढ़ जाएँगे और हम बच जाएँगे। बस जुड़ने जोड़ने का यही कंसेप्ट है और यही सूत्र है और पूरे धम्मपद का यही सूत्र है कि आप अपने मन से कितने गुलाम हैं और मन से कितने आजाद हैं। और इसको चेक करने का तरीका है, कोई आदमी यहाँ कह सकता है दो सौ इकसठ में आज हमने सुना Sudhir Raj Singh ने बताया कि मन से गुलाम जो होता है वो गुलाम है और जो मन से आजाद होता है वो आजाद है। भाई हम तो पूरे आजाद हैं, देखो हम तो मानसिक गुलाम कहीं है नहीं। भाई आपके मानसिक गुलाम होने या ना होने का इस बात से पता चलेगा कि आप मानसिक आजादी के लिए काम कितना कर रहे हैं। अगर आप घर में ये जान के सो गए कि हमें तो पता चल गया कि हम तो मानसिक गुलाम नहीं हैं और आजाद हैं हम तो, और सो गए, तो आप मानसिक गुलाम ही हैं। क्योंकि जो मानसिक आजाद होगा वो तो रुकेगा नहीं, उसको नींद नहीं आती, उसको चैन नहीं आता, वो मरते दम तक काम करता है। वो कहता नहीं, जिद्द है, जिद्द है जुड़ने की, जिद्द है आजाद होने की, जिद्द है जुड़ने की, जीत के मानूँगा चाहे कुछ हो जाए। वो मर जाएगा मगर घर में नहीं रुकेगा, वो दिन रात दिन रात काम करेगा। ये उसकी पहचान है। और मानसिक गुलाम की पहचान ये है कि जब भी आप उससे कहोगे मीटिंग में क्यों नहीं जुड़े, भाई साहब नेट चला गया। अरे तो नेट दूसरा खरीद लो भैया, बड़ा नेट नेट ले लो, उसमें कौन सी आफत है। भाई साहब आज जरा ऐसे ही कुछ हो गया। अरे भाई साहब आज कैसे हो रहा है, रोज ऐसे हो रहा है। तो ये जो बहाने हैं, ये मानसिक जो बीमार लोग हैं और जो गुलाम लोग हैं, ये उनकी पहचान है। इसलिए लोगों को जगाना है और खुद जगे रहना है, सुनना है, सुनाना है। और ये जो जितना काम है समण संघ का, इसको तेजी से फैलाना है। जिद हमारी जुड़ने की है, जीतेंगे जरूर इस बार, चाहे कुछ हो जाए, चाहे कुछ भी करना पड़े, बिना जीते पीछे नहीं हटेंगे। और अगर हम जीत नहीं पाए तो परिणाम बहुत भयंकर होंगे, इतने भयंकर होंगे कि आपकी संतानें आपको जीवन भर माला पहनाने की बात छोड़ो, वो बाबा साहब का नाम लेंगी और आपकी गाली बकेंगी कि ये बाबा साहब का सारा माल जितना भी था वो ले गए, और बाबा साहब ने कितना कहा था कि विजिल रहना है, जागृत रहना है, और इनको समझ नहीं आया और बार बार इनको बताया गया। वो स्थिति ना आए आपके परिवार में, आपके बच्चों की आँखों के सामने। इसलिए जितने जल्दी हो सके सब लोगों को जगाइए, जुड़िए और जगाइए। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sādhu, sādhu, sādhu.